हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ONLINESTUDY यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे SSC CHSL exam 10+2 का जो फर्स्ट एग्ज़ाम हो रहा है दोस्तों, क्या एग्ज़ाम से पहले आपको कोविड नाइन्टीन टेस्ट करा कर जाना होगा या दोस्तों आपको घोषणा पत्र इसी तरह भर के ले जाना है, इस वीडियो में हम दोस्तों बात करेंगे। दोस्तों इन इन बातों का आपको ध्यान रखना है और कौन-कौन सी चीज़ आपको लेके जानी है जो कि आपको एग्ज़ाम देने में कोई दिक्कत न हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों बता दूं, आप वीडियो को बस लाइक कर दीजिए और मुझे कुछ नहीं चाहिए, तो ज़रूर वीडियो से वीडियो लाइक कर दीजिए। चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पे। तो ये रहा दोस्तों अभ्यर्थियों के लिए सामान्य निर्देश। तो सबसे पहले हम लोग निर्देश पे ध्यान देंगे। तो आपको सलाह दी जाती है कि आपकी जो रिपोर्टिंग टाइम है उससे कुछ समय पहले आप जा कर के वहाँ पे पहुँच जाइए। और चलते हैं दोस्तों, और जो है कि आपको क्या करना है, अपने साथ साथ क्या लेके जाएं या क्या न लेके जाएं, ये आपको ध्यान देना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें, प्रवेश पत्र आपके पास होना चाहिए, पासपोर्ट आकार का आपको नवीनतम रंगीन फोटो होना चाहिए दो प्रतियों में। और दोस्तों आपको बता दें, स्पष्ट रूप से मूल प्रमाण पत्र आपके पास एक होना चाहिए जो आपके प्रवेश पत्र में जानकारी है, जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपके पिता का नाम, वो ही जो है कि मूल प्रमाण पत्र पे सेम होना चाहिए। अगर आपके पास पासपोर्ट है, आधार कार्ड है या आधार का ई प्रिंटिंग है, ड्राइविंग लाइसेंस है या केंद्र या राज्य सरकार द्वारा कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट लागू किया गया हो जो आपके परिचय को प्रदर्शित करता हो। अगर दोस्तों आपके डेट ऑफ बर्थ में अगर कोई गलती है तो आप अपने हाई स्कूल की मार्कशीट या आईसीएसई या सीबीएसई किसी भी बोर्ड की हाई स्कूल की मार्कशीट हो या जन्म प्रमाण पत्र हो, उसको आप लेकर के जा सकते हैं। बता दें कि दोस्तों अगर आपका प्रवेश पत्र पे जो डेट ऑफ बर्थ है और आपके मूल प्रमाण पत्र में जो डेट ऑफ बर्थ है अगर मैच नहीं करता है तो आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। अब चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको एक फेस मास्क लेके जाना पड़ेगा, हैंड सैनिटाइज़र की छोटी बोतल आपके पास होनी चाहिए। अगर दोस्तों वहाँ पे पानी पीने की व्यवस्था आपको नहीं मिलेगी क्योंकि कोरोना वायरस के चलते संक्रमण के चांसेस हैं, इसलिए आपको पानी नहीं दिया जाएगा, इसलिए आप अपनी बोतल लेके जाएँ और जो कि पारदर्शी आर पार बोतल आपको दिखनी चाहिए। उसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि प्रवेश प्रमाण पत्र के साथ दिया गया आपको कोविड नाइन्टीन का घोषणा पत्र आपको लेके जाना है। और जो चीज़ें हैं दोस्तों क्या आपको नहीं लेके जाना है, ये बातें आपको भी ध्यान देनी होंगी। तो उस पर हम लोग बात करते हैं क्या-क्या चीज़ आपको नहीं ले जानी है। जैसे दोस्तों आपको लैब में घड़ी, किताब, pen, electronic gadget, mobile phone, Bluetooth device या उधर जो कैमरे वगैरह हैं आपको नहीं लेके जाना है। और लड़कियों के लिए खासकर बता दूं आपको, नोज़ पिन, कंगन, झुमके, चार्म्स आदि जो वस्तुएं हैं, माला वगैरह, ये भी आपको लेके नहीं जाने हैं। आप अपने बैग में सुरक्षित रख लीजिए या घर पे ही छोड़ के जाइए, नहीं तो अगर बैग रखेंगे तो आपको गायब होने के चांसेस हो जाते हैं।
और इलेक्ट्रॉनिक घड़ी वगैरह भी आपको नहीं ले जाने हैं। अब चलते हैं दोस्तों हम लोग घोषणा पत्र पे और देखते हैं इस घोषणा पत्र में क्या आपको भर के ले जाना है और क्या करना है और क्या कोरोना टेस्ट कराना पड़ेगा इसके लिए या नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों बता दें कि जो कोविड नाइन्टीन का घोषणा पत्र है इसमें दोस्तों बस ओनली आपको भर के ले जाना है या आप वहाँ पे भी भर सकते हैं। तो सबसे पहले इसका एक प्रिंट आउट आप ले लीजिएगा एडमिट कार्ड के साथ। यहाँ पे आपको करना क्या है, मैं घोषणा करता हूँ या करती हूँ कि मैं कोरोना वायरस से संक्रमित नहीं हूँ, बस यही आपको घोषणा करना है, न कि आपको कोरोना टेस्ट कराना है। तो सबसे पहले दोस्तों अपना नाम लिख देंगे, अपना रोल नंबर, परीक्षा का नाम डालेंगे, परीक्षा की तिथि, परीक्षा की पाली और परीक्षा का केंद्र। और परीक्षा का केंद्र डालने के बाद दोस्तों अभ्यर्थी अपना यहाँ पे सिग्नेचर करेगा, जिससे ये क्लियर हो जाएगा कि आपको कोरोना संक्रमण नहीं है। और सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हम लोग कि जब आप प्रवेश के लिए जाएं तो सबसे पहले आपका दोस्तों टेम्परेचर चेक होगा। तो अगर निन्यानवे से ऊपर आपका टेम्परेचर जाता है तो आपको एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया जाएगा, ये भी आप ध्यान रखें। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि अगर आप प्रवेश के लिए जाएं तो ज़्यादा खांसें ना, ना छींकें, तो इससे आप बचे रहें और हमेशा अपने दस्तानों का प्रयोग करते रहें और अपना मास्क लगाए रहिएगा, आपको प्रवेश मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ी बात थी कि क्या कोरोना टेस्ट कराना पड़ेगा, तो नहीं दोस्तों, अगर अंदर जाना है तो कोरोना टेस्ट नहीं कराना है, बस आपको ये घोषणा पत्र देना होगा। तो आशा करते हैं कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।